Chanakya IAS academy में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं वीर बाल दिवस के बारे में। गुरु गोविंद सिंह जी के बेटों की शहादत को याद करने के लिए 26 दिसंबर को वीर बाल दिवस मनाया गया। इस मौके पर दिल्ली के भारत मंडपम में कार्यक्रम का आयोजन हुआ, जिसमें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी पहुंचे। इस दौरान प्रधानमंत्री ने कहा कि आजादी के अमृतकाल में वीर बाल दिवस के रूप में एक नया अध्याय शुरू हुआ है। गुरु गोविंद सिंह और उनके चारों बेटों की वीरता हर भारतीय को ताकत देती है। ये दिवस उन वीरों के शौर्य की सच्ची श्रद्धांजलि है। प्रधानमंत्री ने कहा कि हमने पिछले साल से ये दिवस मनाना शुरू किया था। इस साल कई देशों में यह कार्यक्रम मनाया गया है। जब हम अपनी विरासत पर गर्व करना शुरू करते हैं तो दुनिया हमें अलग नजरिए से देखती है। प्रधानमंत्री ने इसके अलावा कहा कि भारत वो देश है जहां चंद्रगुप्त मौर्य जैसा युवा एक महान साम्राज्य बना लेता है। भारत वो देश है जहां बालक ध्रुव कठोर तपस्या करता है। भारत वो देश है जहां एकलव्य जैसा वीर कठिन तपस्या करके दिखा देता है। भारत वो देश है जहां खुदीराम बोस, बटुकेश्वर दत्त, रानी गाइडिन्ल्यू जैसे क्रांतिकारियों ने अपने शौर्य से आदर्श पेश किया है। अमेरिका के वॉशिंगटन में भी वीर बाल दिवस मनाया गया। सिख कम्युनिटी के लोगों ने इस दिवस को मनाने की शुरुआत के लिए प्रधानमंत्री मोदी को धन्यवाद भी दिया। अब हम बात करेंगे कि वीर बाल दिवस क्यों मनाया जाता है। गुरु गोविंद सिंह के तीन पत्नियों से चार बेटे थे, जिनका नाम अजीत, जुझार, जोरावर और फतेह था। इन्हें साहिबजादे भी कहा जाता है। 26 दिसंबर 1705 को चारों बेटों की मुगल सेना ने हत्या कर दी थी। उनकी शहादत का सम्मान करने के लिए प्रधानमंत्री मोदी ने 2022 में 26 दिसंबर को वीर बाल दिवस मनाने की घोषणा की थी। गुरु गोविंद सिंह जी के बेटों पर धर्म परिवर्तन करने का दबाव डाला गया था, इसके बजाय उन्होंने शहादत को चुना था। अब हम बात करेंगे गुरु गोविंद सिंह जी के बारे में। गुरु गोविंद सिंह जी का जन्म 22 दिसंबर 1666 को पटना में नौवें सिख गुरु श्री गुरु तेग बहादुर जी और माता गुजरी के घर पर हुआ था। उनके जन्म के समय पिता श्री गुरु तेग बहादुर जी असम में धर्म उपदेश के लिए गए थे। उनके बचपन का नाम गोविंद राय था। पटना के जिस घर में उनका जन्म हुआ था, जिसमें उन्होंने अपने प्रथम चार वर्ष बिताए, वहीं पर अब तख्त श्री हरमिंदर जी पटना साहिब स्थित है।
1670 में उनका परिवार फिर पंजाब आ गया। मार्च 1672 में उनका परिवार हिमाचल के शिवालिक पहाड़ियों में स्थित चक नानकी नामक स्थान पर आ गया। चक नानकी ही आजकल आनंदपुर साहिब कहलाता है। यहीं पर इनकी शिक्षा भी आरंभ हुई थी। उन्होंने फारसी संस्कृत की शिक्षा ली थी और एक योद्धा बनने के लिए सैन्य कौशल भी सीखा था। कश्मीरी पंडितों का जबरन धर्म परिवर्तन करके मुसलमान बनाए जाने के विरुद्ध फरियाद लेकर गुरु तेग बहादुर जी के दरबार में आए थे। कश्मीरी पंडितों की फरियाद सुन उन्हें जबरन धर्म परिवर्तन से बचाने के लिए स्वयं इस्लाम न स्वीकारने के कारण 11 नवंबर 1675 को औरंगजेब ने दिल्ली के चांदनी चौक में सार्वजनिक रूप से उनके पिता गुरु तेग बहादुर का सिर कटवा दिया था। इसके पश्चात वैशाखी के दिन 29 मार्च 1676 को गोविंद सिंह जी को सिखों के दसवें गुरु के रूप में घोषित किया गया। दसवें गुरु बनने के बाद भी उनकी शिक्षा जारी रही। शिक्षा के अंतर्गत उन्होंने लिखना, पढ़ना, घुड़सवारी तथा सैन्य कौशल सीखे। सोलह में उन्होंने चंडी दीवार की रचना की। सोलह तक वह यमुना नदी के किनारे पौटा नामक स्थान पर रहे। सन 1699 में बैसाखी के दिन उन्होंने खालसा पंथ की स्थापना की, जो सिखों के इतिहास का सबसे महत्वपूर्ण दिन माना जाता है। गुरु गोविंद सिंह जी ने पवित्र ग्रंथ गुरु ग्रंथ साहिब को पूरा किया और उन्हें गुरु रूप में प्रतिष्ठित किया। बचित्तर नाटक उनकी आत्मकथा है। यही उनके जीवन के विषय में जानकारी का सबसे महत्वपूर्ण स्रोत भी है। यह दसम ग्रंथ का एक भाग है। दसम ग्रंथ गुरु गोविंद सिंह जी की कृतियों के संकलन का नाम है। उन्होंने अन्याय, अत्याचार और पापों को खत्म करने के लिए, धर्म की रक्षा के लिए मुगलों के साथ चौदह युद्ध लड़े थे। धर्म की रक्षा के लिए समस्त परिवार का बलिदान किया, जिसके लिए उन्हें सरबंशदानी यानी कि पूरे परिवार का दानी भी कहा जाता है। इसके अतिरिक्त जनसाधारण में वे कलंगीधर, दशमेश, बाजान वाले आदि कई नामों, उपनामों, उपाधियों से भी जाने जाते हैं। औरंगजेब की मृत्यु के बाद गुरुजी ने बहादुर शाह को बादशाह बनाने में मदद की थी। गुरुजी व बहादुर शाह के संबंध अत्यंत मधुर थे। इन संबंधों को देखकर सरहद का नवाब वजीर खां घबरा गया था। अतः उसने दो पठान गुरुजी के पीछे छोड़ दिए थे। इन पठानों ने गुरुजी पर धोखे से घातक वार किया, जिससे 7 अक्टूबर 1708 में गुरु गोविंद सिंह जी नांदेड़ साहिब में दिव्य ज्योति में लीन हो गए थे। इसके साथ ही आज का ये विषय यहीं पर समाप्त होता है। हम फिर मिलेंगे एक नए विषय के साथ। आप हमारे YouTube चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।
Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.